कोई भी अनपड़ियां कम पड़ा लिखा व्यक्ति इन पांच व्यवसायां को शुरू करके कर सकता है अच्छी खासी मोटी कमाई जदि आप ऐसे लोगों को जानते हैं जो की कम पड़े लिखे हैं या किसी कारणवश अशिक्षित ही रह गए हैं और इस वचास से उनके पास कमाई का कोई साधर नहीं है तो उन्हें आप कुछ पैसे कमाने वाले बिजनस के आइडियाज दे सकते हैं ऐसे लोगों के लिए कुछ बिजनस आइडियाज आज किस वीजियो में हम आपको बताने चा रहे हैं वीजियो को अंध तक जरूर देखें कम पड़े लिखे लोगों के लिए बिजनस के आइडियाज दूद की होम डिलिफरी का बिजनस सुबा होते ही जब दरौजे की घंटी की आवाज आती है तो उसी के बाद से आपके दिन की शुरुवात होती है ये घंटी बजाने वाला दूद वाला होता है जो कि रोज सुबा से लोगों के घर-घर जाकर दूद देते हैं दूद देने का काम करने वाले लोग अधिकतर अनपढ़ होते हैं या फिर जादा पड़ेलिके नहीं होते हैं ऐसे लोगों के लिए घर में जाकर दूद देना ही आजीलिका का साथन बन जाता है लेकिन आप सूच रहे होंगे कि ये दूद वाले खुद की डेरी खोल सकते हैं उन्हें लोगों के घर में दूद की होम डिलिवरी करने की आवशक्ता क्या है तो हम आपको बता दें कि दूद डेरी खोलने के लिए उनके पास पैसे नहीं होते हैं और अगर वो अपनी डेरी पिलें तो लोगों को दूद जेरी में दूद लेने की बजाए उसकी होम डिलिवरी जादा पसंद आती है इसके लिए वो जादा पैसे देने को भी तयार हो जाते हैं इसलिए इससे लोगों की कमाई जादा होती है कमपड़े लिखे लोगों के लिए गाड़ी धुलाई सेंटर खोलना भी पैसे कमाने का बेहतरी नफसर साबित हो सकता है क्योंकि आज के समय में अधिकतर लोगों के पास गाड़ी होती है ना सर्फ दो पहिया बहान बलकि चार पहिया बहान भी आज के समय में अधिकतर लोगों के पास होते हैं यदि आप कम पढ़े लिखे हैं या आप ऐसे लोगों को चानते हैं जो कि अनपढ़े या कम पढ़े हैं उन्हें आप ये बिजनस करने की सरा दें इससे बहुत जादा लाब होगा इसमें आपको 15-20,000 रुपे तक की प्रतिमा आमधनी हो सकती है सबजी का बिजनस गाउं के अनपढ़े या कम पढ़े लिखे लोगों के लिए अगला बिजनस आइडिया है सबसी का बिजनस इस बिजनस में आपको रोज मंडी से सबसी सस्ते दामों में खरीद कर उसे अपने मुनाफिक के साथ बेशना होगा जिससे आपकी अच्छी आमधनी हो सके सबसी एक ऐसी चीज है जिसे लोग रोज ताजी खरीदते हैं इसके लिए वो अधिकतर बाजार जाते हैं इस बिजनस को शुरू करने में जादा निवेश की भी आवशकता नहीं है आप रोज सबसी लगबक 300 रुपए में खरीद कर उससे प्रतिदीन 1000 रुपए तक की कमा पड़ता है इस बिजनस को करने के लिए शिक्षित होना आवशक नहीं है बस आपको गाड़ी के पंचर से समन्द सभी जानकारी होनी चाहिए इस बिजनस को करने में कुछ शुरूआती निवेश करने की आवशकता हो सकती है लेकिन बाद में ये बिजनस महीने के 12-15,000 होते हैं तो चाय पीते हैं ऐसे में चाय का स्टॉल हर गली एवं नुकड़ पर दिखाई देता है और ये स्टॉल लगाने वाले लोग अधिकतर कम पड़े लिखे या गाओं देहाद के लोग होते हैं लेकिन यहीं लोग आज प्रतिमाद 10-12,000 उपे तक ही कमाई कर रहे है अताय आपके लिए ये विवसाय करना बहुत फायदे मंद हो सकता है इसे करने में आपको कुछ जादा निवेशक नहीं करना है बस आपको जो भी निवेशक करना है वो चाय बनाने के लिए उप्योग होने वाले बरतन एवं ठेले आदी की ही आविशकता होती है तो ये थी कुछ आसान से कम पढ़े लिखे और अशीक्षित लोगों के लिए बिजनस आइडियाज इसे कोई भी व्यक्ति जिने पढ़ना लिखना नहीं आता है वो शुरू कर सकता है और पैसे कमा कर अपना घर चला सकता है